माफी मांगना इनकी पुरानी आदत है दिक्कत नहीं होनी चाहिए लेकिन बार बार जूट बोलने की ये जो आदत है आज फिर से पकड़ी गई है एक काम मोधी जी के ग्रह मंत्री ने, उनके मंत्रियों ने, उनके प्रवक्ताओं ने, उनके IT सेल के इंचार्ज ने और भक्तों ने मिलकर किया, बहुत बड़ी भूमिका, मीडिया के कुछ चंद संस्थानों ने भी निभाई, जिनको मैं नॉइडा का कमांडो वर्यर आइंकर गळ कहती हूँ प्रोल करने वाले खैर, भाजपा की IT सेल है, और आपकी कम्यूनिटी के आंकर्ज हैं, जो पत्रकारता का पहला मूल मंत्र भूल चुके हैं, फिर से रंगे हाथों पकड़ा गया है, तो क्या माफी वीर की सेना माफी मांगेगी, माफाश हुआ, हमने FIR भी करी उन लोगों क खिलाब क्योंकि ये बताना जरूरी था, भारत जोड़ो यात्रा के 109 दिन हो गए, और इस यात्रा में उम्रे जन सहलाब को देखकर भारतिये जनता पार्टी के होश उड़े हुए हैं, लेकिन वो इतने बौखला जाएंगे, ये हम भी नहीं जानते थे, जहां करों लोग दलगत राजनीती से उपर उठकर भारत को जोड़ने में जुटे हुए हैं, वहां भारतिये जनता पार्टी ने इस यात्रा को बदनाम करने में, दुश्प्रचार करने में, जूट बोलने में कोई कसर नहीं छोड़ी है, आगे बात करने से पहले आज की बात कर लेनी भाजपा के नेता कह रहे थे, राहुल जी क्रिसमस की छुट्टी मनाने विदेश जा रहे हैं, लेकिन आज कडाके की सर्दी में, जब भारतिये जनता पार्टी के मंतरी, बद्दिमाग, प्रवक्ता और नेता कंबल ओड कर भारत को तोड़ने में लगे थे, तो राहुल ज आस्त्री जी की समाधी पर भी, और यहां पर जैराम सर ने कुछ दिनों पहले बोला था, कि इनको माफी मांगनी चाहिए ये जूट बोलने के लिए, तो जब आज आपका जूट फिर से रंगे हाथों पकड़ा गया है, तो क्या माफी वीर की सेना माफी मांगेगी, माफी म ले गए, और इस जूट बोलने को और जूट को बहाने में किस-किस का हाथ था, शुरुवात होती है, राहुल जी क्या पहनते हैं, क्या खाते हैं, कहां सोते हैं, कंटेनर कैसे हैं, उनके भाशरों को काट छाट कर गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया, और ये काम भारतिये जनता पाटी की ट्रोल आर्मी ने नहीं किया, ये काम मोदी जी के ग्रह मंत्री ने, उनके मंत्रियों ने, उनके प्रवक्ताओं ने, उनके IT सेल के इंचार्ज ने, और भक्तों ने मिलकर किया, और इसमें बहुत बड़ी भूमिका, बड़े खेद और दुख के साथ कहती बहुत बड़ी भूमिका मीडिया के कुछ चंद संस्थानों ने भी निभाई जिनको मैं नॉइडा का कमांडो वारियर एंकर गड़ कहती हूँ जूट को परोसा गया जूट को और बढ़ाया गया उन पर हमारी नजर हो रहागे उनके बारे में बात करेंगे लेकिन मुद्दे की बात ये है कि जिन सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म्स पर ये जूट बढ़ाया गया उन सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म्स ने भी जूट को बेनकाब किया अगर एक आईटी सेल के ट्वीट्स को एक प्लाटफॉर्म कहता ये मनिपलेटड है या ये आउट अफ कॉंटेक्स है या फैक्ट चेकर्स उसको बेनकाब करते हैं तो ये सिर्फ उनकी बहिजटी नहीं है ये उस अध्यक्ष की बहिजटी है जिनोंने उनको अपउइंट किया है जब मंतरी उसको शेर करते हैं तो ये मोदी जी का जूट पकड़ा जाता है जिनको उन्होंने नुक्त किया है तो सिलस्लेवार तरीके से नो बड़े जूट जो बोले गए और उनको कैसे परदाफास हुआ जैसा कि आपने देखा पहला जूटता पाच सितारा होटेल की तरह कंटेनर है कंटेनर ऐसे हैं जहां चार से लेके आठ और आठ नहीं कहीं कहीं बारा बारा लोग एक कंटेनर में रुकते हैं ट्रक के उपर बने हुए ये कंटेनर कोई ऐसी सुविधा से लैस नहीं है और अगर जादा उनसों विधाओं को उठाने का मने तो भाजपा के कुछ लोग आएं और रहे उन कंटेनरों में चार महीने तक गर्मी इसे बरसात हो गई और बरसात से कड़ाके की ठंड आ गई और आज भी यात्री उस कंटेनर में रुके हुए पहला जूट ये था और उसका जबर्दस्त परदाफाश हुआ दूसरा जूट राहुल जी ने कन्या कुमारी में विवेका नंद जी की अराधना नहीं करी उनका नमन नहीं किरा और इसमें राहुल गांदी ट्रोल मंत्राले जो एक सरकार को अधिकरत तोर पे बना देना चाहिए क्योंकि उसकी एक मंत्री अल्रेडी है स्मृति इरानी जी अपने मंत्राले पर महिलाओं के खिलाफ अत्याचार हो या कुपोशन हो एक शब नहीं बोलती है लेकिन राहुल गांदी जी को ट्रोल करना हो तो सबसे पहले लपक क्या आ जाती है राहुल गांदी भाशर नहीं देते हैं और प्रेस कॉन्फरेंस नहीं करते हैं आप मेंसे तमामों साथी ऐसे हैं जिनोंने पिछली आठ प्रेस कॉन्फरेंस राहुल गांदी जी की अटेंड करी है उन्होंने तमामों जन सभाय करी है कई नुक्र सभाय करी है जहांपर वो लगातार भाशर देते हैं और बिना तेली प्रॉम्टर के भाशर दे रहे है और बिना सवाल जवाब एक्सचेंज बीं जिसका मन आता है वो सवाल पूछता है कोई सवाल पहले से नहीं आता है और लगातार सरकार को घेरने का काम कर रहे हैं यह अलग बात है कि उनके भाशरों से सरकार की नीद गायब है और एक बात और है साड़े आठ साल से उपर हो गए मोधी जी ने एक भी प्रेस वारता नहीं करी बिना टेली प्रॉम्टर के बोलत यह चौथा जूट है कि राहुल जी दक्षण में सिर्फ चर्च गए यह वही बोल सकता है जो ना हिंदुस्तान को समझता है ना हमारे देश की संस्कृती को समझता है ना दक्षण की मानिताओं को समझता है ना दक्षण के मंदरियों के बारे में जानता है वैसो तो के कुछ मंदिरों का जिक्र यहां पर करना जरूरी है। पानन महराज मंदिर, मध्य प्रदेश में उंका रेश्वर, नर्मदा का घाठ और श्री महा का रेश्वर के तमाम उन मंदिरों में गए जहां हम और आप जैसे लोग जाते हैं और आस्था से इस देश की सुख और सम्रधी की काम ना करते हैं लेकिन ट्रोल आर्मी को आईटी का वार्ट्स तो कड़कड में हैं पाच्वा बड़ा जूट परोसा गया कि भारत जोड़ों यात्रा में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे क्योंकि मंदिरों से दाल गली नहीं तो चिर परिचित स्क्रिप्ट आ गई पाकिस्तान की वो जूट भी परदा फार्श और समझते हैं कि राहुल गांधी जी ने नर्मदामा के तट पर उल्टी आरती करी अगर बेचारे ट्रोल आर्मी आईटी सेल के हैड ये मंतरी साथवी कक्षा में जाकर थोड़ा पढ़ लेते स्कूल में तो लाटरल इंवर्जन समझ जाते जब आप आरती ऐसे करते हैं ज जब मोधी जी के तमामों वीडियो सामने आ गए और महामानव भी उल्टी आरती करते नजर आ रहे थे आरती तो दोनों लोग सीधी कर रहे थे लेकिन जब महामानव का चित्र सामने आया तो पूरी की पूरी ट्रोल आर्मी उसके बाद चुप हो गई तो कहने की बात यह कि आप ट्रोल करने राहुल गांदी जी को जाते हैं बकिया आप मोधी जी की उधेर लेते हैं पता नी किसकी सुपारी लेके कौन काम कर रहा है यहां पर उसके बाद सातवा जूट बोला गया कि एक लड़की थी उसने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए थे उससे र समूलिया लियोना था जिस लड़की से राहुल गांदी जी मिले वो केरल स्टुडेंट यून आफ इंडिया की लीडर है मीवा अंड्रोलिया बिचारे भक्तों को चश्मा भी खरीदना चाहिए और हर छोटे बाल वाली लड़की को एक नहीं समझना चाहिए दो अलग-अल आत्री जो है वो शराब पीकर निकल रहे हैं असलियत ये थी कि ये माला बार होटल एक चाई की दुकान है हम लोगों ने उसकी जीपियस लोकेशन भी रिलीस करी और वहाँ पर उच्छिरा कॉलम में ये दुकान थी वहाँ पर चाई ब्रेक के लिए सब लोग निकले थे औ वहाँ के एक वीडियो को गलब तरीके से प्रस्तुत किया गया इतने जलाए इतने बॉखलाए हुए ये लोग हैं कि चाई पीना इनको मदिना नजर आता है जैसा कि इनकी रैलीस में होता है आज के लिए हम नवा और अंतिम जूट आपके सामने बता रहे हैं और ये कुछ जितेंद्र सिंग जी ने राहुल गांदी जी के जूते के फीते बांदे असलियत ये थी कि उनके जूते के फीते खुल गए थे वो राहुल जी के साथ आगे चल रहे थे राहुल जी ने उनको अपने जूते के फीते बांदने के रिए का अगर वो रुकते तो कारवा और आता और पीछे से काफी भीड आती है तो राहुल गांदी जी खुद रुख गए वो आए बीच में अपने जूते का फीता बांदा और इस पर उन्होंने वीडियो भी रिलीस किया और स्पश्टी करण भी दिया लेकिन बैचारे लोग लगे रहे और कब तक लगे रहे क्यों क्योंकि विडंबना ऐसी थी कि राहुल गांदी जी जो जूता पहनते हैं और हां मैंने वो वीडियो रिलीस किया मैंने वो पिक्चर रिलीस करी जो राहुल गांदी जी वीडियो पहनते है वो लेस लॉग है उसमें लेस बांधनी ही नहीं पड़ती है लेकिन बैचारे ट् के प्रवक्ता इनके मंत्री इनके लोग अपने आप से नहीं बोल रहे हैं इनकी नियुक्ति या तो मोदी जी ने करी है या नड़ा जी ने करी है और इसलिए दबख on all of these lies stops with them उनके दर्वाजे पर आकर ये सारे जूट रुख जाते हैं ये जूट और दुष्परचार का काम उन्हीं लोगों ने किया है हम ये जानते थे कि लोगों को भारत जोड़ता देखकर ताना शाय परिशान जरूर होगा लेकिन माफी वीरों के इन जूटों को जूट का पुलिंदा बनाते देखकर शायद थोड़ा सा तरस भी आता है और जैसा कि मैंने कहा कुछ नामी गिरामी न्यूज आइंकर इस जूट को बढ़ाने का काम करते हैं जब बताओ तो डिलीट कर देते हैं माफी मांगते हैं पीछे से शायद सारवजनिक रूप से आपनों क नहीं दिखाते होंगे डिये मैसेजिस करकर और एसेमेस करके माफी मांगते हैं लेकिन अपना जमीर बेचकर पत्रकारता का जो आप स्वांग रच रहे हैं वो बंद कर दीजिए क्योंकि आप किसकी गोदी में बैठे हैं वो आपकी हर एक ट्वीट आपके हर एक फेस्बु जी ने अपने तमामों ट्रोल आर्मी बेतहाशा पैसा मीडिया के अधिकांश एंकरगर को खड़ा कर दिया है लेकिन जब भारत जुड़ने पर आ गया है तो ये कुछ नहीं कर पा रहे हैं इनका जूट बार बार पकड़ा जा रहा है और एक आदमी अपनी तपस्या को करत आते हुए आसू पोर्चते हुए लोगों को होसला जताते हुए उनके टूटो सपनों को बिखरे हुए सपनों को जोडते हुए आगे बढ़ता जा रहा है और ये देश जोडता जा रहा है और यही हमारी जीत है हर जूट का परदाफाश होता है क्योंकि जूट की उम्र ब पता है कि तीस लोगों की एक आर्मी बैट कर पूरे वक्त यात्रा देखती है मैं तो इस मंच से कहती हूँ आईए इस यात्रा से जुड़िए मोधी जी खुद भी आए इस यात्रा से जुड़िए जो प्रेम और महबत और जो जजबा देखने को मिलता है उससे आपके अंद अफरत बदल जाएगी और आप एक बहतर इंसान बन जाएंगे खबरों में बने रहने के लिए फोरम फोर को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन दबाएंगे